Hello my dear student, welcome to my channel Shine the World with RG. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ यूपी बोर्ड का मॉडल पेपर। ये जो मॉडल पेपर है ये 2020 का है। ये मॉडल पेपर मैं आपके लिए इसलिए लाई हूँ ताकि आपको पता चले कि आपके इंग्लिश के एग्ज़ाम में किस किस टाइप से क्वेश्चन आएंगे और आपको उन्हें कैसे सॉल्व करना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो जो ये हमारा इंग्लिश का पेपर होता है वो three hours and fifteen minutes का होता है और ये हंड्रेड मार्क्स का आता है। इसके बाद देखते हैं जो हमारा इंग्लिश का मॉडल पेपर होता है वो दो सेक्शन में डिवाइड रहता है, सेक्शन ए और सेक्शन बी। तो चलिए चलते हैं हमारे सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। तो जो हमारा सेक्शन ए है तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है explain with reference to the context any one of the following passage. इसमें दो पैसेज आपको दिए गए हैं, इनमें से आपको किसी एक पैसेज का एक्सप्लेनेशन, रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट करना होता है। तो ये जो आपका क्वेश्चन आता है फर्स्ट, ये होता है एट मार्क्स का। चलिए इसके बाद चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टू पे। तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर टू है वो है answer any one of the following question in not more than thirty words. कि इसमें आपको तीन क्वेश्चन दिए रहते हैं, इनमें से आपको किसी एक क्वेश्चन का आंसर करना है जो कि थर्टी वर्ड्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो ये क्वेश्चन आता है आपका वो फोर मार्क्स का आता है। इसके बाद चलिए हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पे। जो हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री है वो है fill in the blanks in following sentence with the most suitable word given within the basket. तो इसमें आपको फोर क्वेश्चन दिए रहते हैं, ये फोर क्वेश्चन दिए रहते हैं आपको, इनमें से जो आपको ये फोर ऑप्शन दिए रहते हैं इनमें से जो सही होता है वो आपको इनमें फिल करना होता है। इसके बाद चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा फोर। तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है वो है answer any one of the following question in about seventy five words. ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, इसमें आपको एट मार्क्स मिलता है और आपको इसमें जो आंसर लिखना है वो सेवेंटी फाइव वर्ड का लिखना होता है। इसमें आपको दो क्वेश्चन दिए गए होते हैं, ये दो क्वेश्चन दिए गए होते हैं। इसके बाद चलिए चलते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे। तो जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है वो है answer any two of the following question in about thirty word each. इनमें से आपको किसी किन्हीं दो क्वेश्चन का आंसर करना है, जो कि आपको ये तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, इनमें से किसी आपको दो क्वेश्चन का आंसर करना है वो भी थर्टी वर्ड के अंदर। इसके लिए आपको एट मार्क्स मिलते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो है explain with reference to the context any one of the following extract. तो आपको इसमें प्रोस पोइट्री के दो पैसेज दिए गए होते हैं, दो पैसेज दिए गए होते हैं, इनमें से किसी एक जो भी आपको आता है उसका आपको रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन करना होता है। इसके लिए आपको एट मार्क्स मिल जाते हैं। इसके बाद चले चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन पे। फिर जो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है वो है write the central idea of any one of the following poem. आपको इनमें से तीन पोएम दी गई होती हैं, इनमें से आपको किसी एक का सेंट्रल आइडिया करना है जो कि आपको सिक्स मार्क्स मिलता है इसके लिए। इसके बाद चलते हैं हमारे लास्ट सेक्शन ए के क्वेश्चन पर। तो सेक्शन ए का लास्ट क्वेश्चन होता है question number eight, write the definition of any one of the following figure of speech with two example. तो आपको इसमें तीन फिगर ऑफ स्पीच दिए गए होते हैं, इनमें से किसी आपको एक फिगर ऑफ स्पीच का डिफिनेशन और एग्जाम्पल लिखने होते हैं। आपको डिफिनेशन के लिए दो मार्क्स मिल जाते हैं और एग्जाम्पल के लिए दो मार्क्स मिल जाते हैं। तो ये आपका फुल फोर मार्क्स का आ जाता है। तो ये था हमारा सेक्शन ए इंग्लिश का। तो इसके बाद मैं सेक्शन बी की वीडियो नेक्स्ट बनाऊंगी। अगर जो आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.